चलिए बाबा जी, सबसे पहले हम चाहेंगे कि आप अपना परिचय हमारे दर्शकों को दें।
मेरा नाम चंद्र किशोर मणि त्रिपाठी है। हम पूजा पाठ कराते हैं, ज्योतिष का भी काम करते हैं। मेरा ज्योतिष परामर्श केंद्र भी है बढ़िया मोड़ पे, जहाँ पे कुंडली वगैरह बनाते हैं।
जी जी। जी। तो बाबा, जो रक्षाबंधन को लेकर असमंजस फैला हुआ है अभी पूरे देश में कि ग्यारह तारीख को हम लोग रक्षाबंधन मनाएं या बारह तारीख को मनाएं, आपके हिसाब से क्या है इसमें?
देखिए, 11 तारीख को नौ बज के पैंतीस मिनट से
जी।
पूर्णिमा शुरू हो रहा है और जब से पूर्णिमा शुरू हो रहा है उसी समय से भद्रा शुरू हो जा रहा है।
जी। अच्छा।
रक्षाबंधन पूर्णिमा में ही किया जाता है, तो भद्रा रहता है रात में आठ बज के पच्चीस मिनट तक।
हम्म। अच्छा।
तो आप लगातार पूर्णिमा में आठ बज के पच्चीस मिनट तक ग्यारह तारीख को रक्षाबंधन नहीं कर सकते हैं।
अच्छा।
अगर आपको ग्यारह तारीख को रक्षाबंधन करना है तो आप भद्रा के बाद करें, रात को करें, तो ऐसा तो संभव है नहीं कोई रक्षाबंधन बंधन करके और सोएगा नहीं।
यानी रात को करें, जी। ऐसा संभव है नहीं। जी। जी जी।
इसलिए इसका सही शुभ मुहूर्त है बारह तारीख को सुबह में सात बज के सत्रह मिनट तक पूर्णिमा है, उदया तिथि में, तो उसी में रक्षाबंधन करना सबसे उत्तम मुहूर्त है।
जी। जी। जी जी। जी।
तो हम तो सभी पब्लिकों से यही कहेंगे कि आप सब रक्षाबंधन करें तो बारह तारीख को सात बज के सत्रह मिनट के पहले करें और किसी विवाद में न पड़ें।
जी। जी।
इसलिए कि बहुत सारे लोग जो हैं अलग-अलग अपना मत दे रहे हैं।
जी।
हम आपको हृषिकेश पंचांग जो अपने यहाँ पंचांग चलता है, महावीर पंचांग जो अपने यहाँ पंचांग चलता है, और निर्णय सिंधु जो सब जितना भी विवाद होता है उसका निर्णय देता है, उस सब का निर्णय अगर आप लोग चाहिएगा तो हम दिखा देंगे स्पष्ट कि उसमें लिखा हुआ है कि रक्षाबंधन रात्रि में आठ पच्चीस के बाद करना है, सुबह में सात सत्रह के पहले करना है, इसके पहले नहीं करना है।
जी। जी। बाबा जी, अगर मान लीजिए कि आप सुबह में सात बजकर कुछ मिनट पे टाइम बता रहे हैं, अगर उस टाइम तक लोग रक्षाबंधन नहीं करा पाए तो बारह तारीख को अगर दिन भर रक्षाबंधन चलता है तो इसमें कोई किसी प्रकार की कोई बाधा है?
जी जी। देखिए, बाधा यही है,
क्योंकि ये आप भी जानते हैं कि साढ़े सात से पहले सभी लोगों का रक्षाबंधन कर पाना मुश्किल है, ठीक है, और वो नहाना धोना इस तरह का अपने ग्रामीण परिवेश में होता रहता है, तो अगर दिन भर उस दिन चलता है तो इसमें कोई जी।
बात सही है, सही बात है। देखिए, नियम ये है कि हम लोग हिंदू धर्म में कहा जाता है कि जो तिथि में सूर्योदय होता है उसका मान दिन भर रहता है।
जी। अच्छा।
तो अगर सात सत्रह तक आप नहीं बांध सके तो आप दिन में भी बांध सकते हैं, लेकिन हम आपको शुभ मुहूर्त बता रहे हैं।
जी जी। जी जी। अच्छा।
अगर आपको मुहूर्त पकड़ना है तो सात सत्रह तक का पकड़िए।
जी।
अगर किसी कारण से आप नहीं बांध सके तो उस दिन आप दिन में भी राखी बांध सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। बांध सकते हैं इसमें किसी अच्छा।
हिंदू धर्म में मुहूर्त का विशेष महत्व होता है।
जी बिल्कुल।
हम लोग को कोई भी काम करना है तो मुहूर्त से करते हैं, तो हम तो चाहेंगे कि मुहूर्त पर ही कोई काम किया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा।
जी जी। जी जी। तो अब लास्ट में हम इसी निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि जो हमें रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना है वो पूर्ण रूप से बारह तारीख को मनाना है।
एकदम एकदम बारह ही को मनाना पड़ेगा,
और सात सत्रह के पहले अगर लोग राखी बांध लेते हैं तो ये अति उत्तम होगा, अन्यथा अगर वो दिन भर भी इस त्यौहार को मनाते हैं तो इसमें किसी प्रकार की कोई
एकदम उत्तम है, कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए कि उदया तिथि है, आप मना सकते हैं।
जी अच्छा, अगर ग्यारह तारीख को कुछ लोग रक्षा, तो भाद्रा जो नक्षत्र है उसमें रक्षाबंधन नहीं किया
एकदम नहीं किया जाता है। नियम आया है कि भाद्रा में रक्षाबंधन रावण की बहन जो सुपनेखा है बांधी थी तो रावण का विनाश हो गया था, ये भी विधान है, लिखा हुआ है।
जी। जी। हम्म हम्म
और कह रहा है निर्णय सिंधु कि भाद्रा अगर रात तक भी है तो भाद्रा के बाद ही रक्षाबंधन करें।
हम्म,
यह निर्णय सिंधु के 180 पृष्ठ में लिखा हुआ है, आप उसको निकाल के पढ़ सकते हैं।
जी। जी, यानी भद्रा में बिल्कुल ही नहीं तो ये कहीं ना कहीं अपशगुन होगा।
बिल्कुल नहीं बांधना है राखी, अब एकदम अपशगुन, अपशगुन होगा।
जी।
हाँ
तो चलिए मित्रों, लास्ट में जो हमारे पंडित जी हैं इनके मतानुसार और जो ये पंचांग वगैरह भी देखते हैं उसके मतानुसार हमें 12 तारीख को ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना अति उत्तम रहेगा।
जी,
ग्यारह तारीख को अगर हम लोग मनाते हैं तो ये अपशगुन का एक जनक रहेगा, न कि ये शुभकारी नहीं रहेगा।
सही बात है,
तो अब सात सत्रह यानी जो कि बाबा जी बता रहे हैं कि बारह तारीख को अगर सात बजकर सत्रह मिनट के पहले हम लोग रक्षाबंधन कर लेते हैं तो ये और भी अति उत्तम रहेगा।
बहुत उत्तम है,
जी, अन्यथा अगर ये ऐसा नहीं हो पाता है तो बारह तारीख की आप दिन भर रक्षाबंधन का त्यौहार मना सकते हैं, लेकिन ग्यारह तारीख को कतई न मनाए क्योंकि ये अपशगुन हो सकता है। और जैसा कि बाबा जी अभी बताए हैं कि रावण की बहन सुपनखा ने जो एक बार बांधा था तो रावण का विनाश हो गया।
विनाश हो गया था।
तो चलिए, मुझे लगता है कि आप लोग पूर्ण रूप से समझ चुके होंगे कि 12 तारीख को रक्षाबंधन का त्यौहार हमें मनाना है, ग्यारह तारीख को कतई नहीं मनाना है। तो बाबा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए, Basant Bihar न्यूज़ के तरफ से आप सभी को भी रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई।
चलिए चलिए, और हमारे तरफ से भी हमारे दर्शकों के लिए रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई। और 12 तारीख को आप लोग रक्षाबंधन का त्यौहार मनाएं, न कि 11 तारीख को। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।